क्या आप घर बैठे कुछ खरीदना चाहते हैं? क्या आप खोज रहे हैं विश्वसनीय ई स्टोर? तो देर किस बात की, अभी लॉग इन करें skbmarket.in। skbmarket.in देश का सबसे तेजी से बढ़ता ऑनलाइन शॉपिंग और सर्विस प्लेटफॉर्म है। आपके skbmarket.in से अब तक 3 लाख से ज्यादा संतुष्ट ग्राहक जुड़ चुके हैं। हमारा उद्देश्य न केवल उत्पाद बेचना है, बल्कि आत्मनिर्भर भारत का निर्माण करना है। हम अपनी ई सेवा गतिविधियां यानी ऑनलाइन व्यवसाय को अब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहुंचाने जा रहे हैं। skbmarket.in, shopping सुकून के साथ।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
पटना में लालू के परिवार पर ED की रेड मामले में बोले CM नीतीश, बीजेपी से अलग होने पर होती है ED के साथ छापेमारी। सहरसा में लोहिया स्वच्छ बिहार अभियान के तहत कार्यक्रम, सांसद ने फीता काट कर किया कार्यक्रम का शुभारंभ। नालंदा में जुमे की नमाज के बाद दो पक्षों में भिड़ंत, भारी संख्या में पुलिस बल तैनात। हाजीपुर में राष्ट्रीय बजरंग दल के जिला अध्यक्ष गिरफ्तार, राज्य मंत्री को दी थी जान से मारने की धमकी। नालंदा में अवैध हथियार के साथ युवक गिरफ्तार, मामले की जांच में जुटी पुलिस। नमस्कार, मैं हूं मयूरी श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं prime tv. वक्त हो गया है बिहार की बड़ी खबरों का। पटना में ED ने राजद सुप्रीमो लालू यादव और उनके करीबियों के लगभग 25 से अधिक ठिकानों पर रेड की है। वहीं एक राजकीय समारोह में शिरकत करने पहुंचे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने मीडिया से बातचीत में कहा कि जब भी मैं महागठबंधन के साथ होता हूं तो सीबीआई की रेड पड़ती है। यह सिलसिला पिछले 5 सालों से जारी है। उन्होंने कहा कि 2017 में भी रेड हुई थी, अब फिर से रेड हुई है। यह सब होता रहता है।
इसमें क्या कर, भाई कितना साल पहले से रेड हो रहा था, तब फिर हो रहा था, कौन चीज कहना क्या कर रहे तो याद कर लीजिए। खाली 17 में जिसी के चलते हमने कह दिया था कि जरा एक्सप्लेन कर दिए, कुछ बात हुआ और वहाँ के लोगों ने हमसे बात करना शुरू किया तो हम भी मान लिए उन लोगों की बात, तो फिर उन लोगों के साथ चले गए। आप फिर इधर आए हैं तो देखिए उन पर रेड शुरू। तब क्या मामला है क्या मामला नहीं है, ये तो वही लोग ना बताएंगे, यही लोग जवाब दे ही रहे हैं, तो हमको क्या करना।
सर, आज तेजस्वी यादव को सीबीआई ने फिर से समन किया है।
सर, नौ दलों के सर पत्र में सर आपने समर्थन नहीं किया, जो सीबीआई ये सब तमाम जांचों पर सर पत्र लिखा गया था प्रधानमंत्री को। बीजेपी कह रही है कि आप कभी इस तरह की चीजों में।
नहीं, कोई उस तरह की बात नहीं। देखिए, हम तो वेट कर रहे हैं, अलग अलग पार्टियां अलग अलग काम करती हैं, उन सब चीज़ों से हमारा कोई मतलब नहीं है। हम तो यह काम करते रहते, रात दिन देखते नहीं, हमारी सक्रियता को नहीं देखते।
नालंदा के रहुई थाना क्षेत्र के रहुई बाजार के पास दो गुटों में गोलीबारी की घटना को अंजाम दिया गया, जिसको लेकर पूर्व प्रत्याशी प्रतिनिधि ने प्रेस वार्ता की और कहा कि विरोधी उनके समर्थन को टारगेट कर रहे हैं। वहीं थाना अध्यक्ष ने बताया कि गोलीबारी की घटना में दोनों पक्षों की ओर से 15 नामजद और 25 अज्ञात लोगों पर एफआईआर दर्ज की गई है, जिनकी गिरफ्तारी के लिए छापेमारी अभियान जारी है।
हम पे जानलेवा हमला किया गया है। हमारे समर्थक दो है, चंचल यादव, उसके घर पर जाके फायरिंग किया गया, विद्या यादव उसके घर पर फायरिंग किया गया, मेरा भतीजा का हाथ तोड़ दिया गया। हम विवाद यही चल रहा है कि भाई हम पूर्व जनप्रतिनिधि हैं, हम भी 3 बार से चुनाव जीत रहे हैं, तो उसको लग रहा है कि अब जब हम चुनाव जीत गए हैं मेरा कोई विरोधी नहीं रहे, हमारे खिलाफ कोई चुनाव लड़ने ही वाला हिम्मत ना करे।
विवाद क्या चल रहा है?
के तरफ से हो रहा।
क्या हमने कर रहे हैं?
वो लगातार फायरिंग हम लोग को घर के ऊपर कर रहा।
कोई वजह होगा ना?
वजह चुनाव के वजह से हो रहा।
अच्छा, तो क्या मांग करते हैं सरकार से?
सरकार से हम लोग को सुरक्षा चाहिए कि ऐसा ना हो दोबारा। हम लोग डर में जी रहे हैं।
तो मैंने कई बार फायरिंग किया आपके घर पर।
3 दिन से लगातार फायरिंग हो रहा।
नालंदा के बड़ी दरगाह मोहल्ले में जुमे की नमाज के बाद दो पक्षों में भिड़ंत हो गई, जिसके बाद फायरिंग होने लगी। वहीं मौके पर पहुंचे सदर डीएसपी और पुलिस ने जैसे तैसे मामले को शांत कराया। वहीं घटना को लेकर सदर डीएसपी ने बताया कि आसपास लगे सीसीटीवी फुटेज की जांच की जा रही है, साथ ही घटनास्थल पर पुलिस बलों की तैनाती कर दी गई है। उन्होंने बताया कि बच्चों के बीच हुए विवाद के बाद यह घटना हुई है। अभी तक किसी भी पक्ष की ओर से आवेदन नहीं मिला है। पुलिस पूरे मामले की जांच में जुट गई है।
हमेशा कहता है कि बमिया को गोली मार देंगे किसी के कहे। अख्तर जो वहां पर नदी मोड़ पर रहता है, वो अपने 125 समर्थक के साथ, 125 बैड एलिमेंट के साथ, सीसीटीवी फुटेज यहाँ पर है सरकार के द्वारा, घर पे घुस के पूरे मोहल्ला में मेरे तांडव कराता है, बेधड़क घुसता है। नमाज पढ़ने लोग गए थे, अगर सब नमाज पढ़ने आ जाते तो अख्तर को पता लग जाता कि तांडव क्या होता है। लेकिन हम लोग संयम से काम रखा, थाना प्रशासन की बात को सुना, रंजीत राय कटरा प्रभारी रोकते रह गए उन लोग को, लेकिन नहीं, 15 राउंड फायरिंग किया पूरे मोहल्ला में।
पहले एमएलए में भैंस चोर है, वो नदी मोड़ में रहता है।
वो क्या किया, किसी बच्चे बच्चे का लड़ाई हुआ था 2 दिन पहले, लड़ाई खत्म हो गया था, इसी मोहल्ले का बच्चा था, उसी से बच्चे से हुआ था। आज ये क्या किया कि कम से कम 50 आदमी सब हथियार बंद के साथ आके लेडीज को यहाँ पे मारा, घर में घुस गया। घर में घुसने के बाद बाहुबलीगिरी पूरा सब मारना चालू किया। यहाँ पर के जो लोग निहत्थे थे सबके साथ गोली उली चलाया। इसमें 2-3 महिलाएं जख्मी हैं जिनको लगा है, जो इलाज के लिए अभी रेफर किया गया।
गोली भी लगा है क्या?
गोली लगा है नहीं, गोली का छींटा उटा लगा है।
नमाज पढ़ने गए थे, 150 आदमी तलवार, पिस्टल, 2 बम मारा, लेके मेरे घर पर चढ़ गया। हम तो कोना में दुपक गए, न तो मेरे को तो गोली मार देता, इनके पर गोली टाना। मेरी चच्ची बेचारी डर से पलंग के नीचे चली गए। मेरा चचा बेचारे बूढ़े थे, उसको गोली मार रहा था। एक आदमी कोई बोला कि मत मार, बूढ़ा है, केस हो जाएगा। और तरवा फ्रंट पे था।
बच्चों के विवाद को लेकर कुछ मामला बढ़ गया था। दो पक्षों के बीच मारपीट की घटना की सूचना पे हम लोग फौरन आए। यहाँ स्थिति शांतिपूर्ण है। सभी बिंदुओं पे हम लोग पूछताछ कर रहे हैं,
तो गोलीबारी की वारदात, खोखा भी बरामद है सर।
जांच कर रहे हैं हम लोग, अभी जांच हो रही है।
नालंदा में पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर महमदपुर बलवा गांव से एक व्यक्ति को एक देसी कट्टा सहित 10 जिंदा कारतूस के साथ गिरफ्तार किया है, जिसके बाद थाना प्रभारी ने बताया कि गुप्त सूचना के आधार पर कार्रवाई करते हुए युवक को गिरफ्तार कर लिया गया है। उन्होंने बताया कि युवक हमेशा गांव में देसी कट्टा लेकर घूमता रहता था, जिसके बाद युवक को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। नालंदा के हरनौत प्रखंड क्षेत्रीय इलाके में 13 वर्षीय बच्चे की एक निजी अस्पताल में अचानक मौत हो गई, जिसकी सूचना मिलने पर भारी संख्या में लोग अस्पताल पहुंचे, जहां मृतक के परिजनों ने अस्पताल प्रशासन पर लापरवाही का आरोप लगाते हुए जमकर हंगामा किया, जिसके बाद सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में ले लिया और मामले की जांच में जुट गई। सुपौल के मरौना प्रखंड में वहां की मुखिया 10 से 12 लोगों की निजी जमीन में सड़क बनवा रही हैं, जिसको लेकर ग्रामीणों ने विरोध जताया। जब हमारे संवाददाता उस गांव पहुंचे तो उन्हें पता चला कि वहां के ग्रामीणों के निजी जमीन में मनरेगा के तहत जबरदस्ती सड़क बनाई जा रही है। वहीं ग्रामीणों ने उनकी जमीनों पर सड़क बनाने के लिए उचित मुआवजे की मांग की है। ग्रामीणों ने बताया कि लोगों ने सभी पदाधिकारियों से आवेदन देकर मदद की गुहार लगाई है, लेकिन अभी तक किसी भी तरह का कोई सुनवाई नहीं हुई है।
11।
अच्छा, आप लोग किस मामले को लेकर यहाँ आए अभी?
सर हम लोग ये चाहते हैं कि मतलब ये सरकारी ज़मीन होते हुए मतलब रोड बनना चाहिए, हम लोग का निजी ज़मीन में रोड नहीं चाहिए।
तो यानी सरकारी ज़मीन है बगल में, लेकिन आप लोग के निजी ज़मीन में रोड बनाया जा रहा है।
जी जी सर,
किसके माध्यम से हो रहा है ये काम?
ये हो रहा है सर, मतलब मुखिया के तो जो हो रहा है।
मुखिया के तहत हो रहा है। तो क्या इसके बारे में हम मुखिया जी को बोले कि आप हमारे निजी ज़मीन में आप जो सड़क बनवा रहे हैं ये गैर कानूनी है?
जी सर हम लोग बोले हैं।
सेवक और मिली भगत पीओ के जातीयता के कितना फायदा ले रहा है सर मुखिया। जो बोर्ड भी निजी जमीन में दिया है, अब बोर्ड में सर मतलब अभी तक लिखाया नहीं है प्रकृत राशि कितना का है, कितना किलोमीटर है, कितना फीट है, कितना लंबाई चौड़ा है रोड का, वो सर अभी तक बोर्ड पे नहीं, अभी खाली है। आप देखिए, आप सर उसको फोटो लीजिए, इतना मोनोपोली कर रहा है मतलब जो यहाँ का मुखिया इंद्रकला देवी, उनका पति बजरंग कामत।
यहाँ के जिला पदाधिकारी को आपने सूचना दिया है क्या?
हाँ सर, मतलब दिए थे हम।
ये जिस जगह पर आप खड़े हैं, क्या मामला है आपका वहाँ का, उसको बताइए।
ये सर निजी ज़मीन है, निजी ज़मीन है।
ये सड़क जो है निजी ज़मीन में है, तो सरकारी ज़मीन किधर है?
इधर ये सब पास जो आदमी देख रहे हैं जी।
ये धार को क्रॉस कर जाती है। और ये सड़क जो है, सड़क जो बनाया जा रहा है मनरेगा के तहत जो कार्य किया जा रहा है वो आपके ज़मीन में करवाया रहा है।
जी।
इसके लिए आप किसको किसको शिकायत किए हैं?
उपयोग किए हैं, रोजगार सेवक है, रोजगार सेवक को जरूर कहें जो ऐसा नहीं कीजिए, जहाँ सरकारी रोड है वहाँ बनाइए, जो हम लोग को सदा के लिए कल्याण हो जाएगा।
हाँ, नहीं,
लेकिन माना नहीं, चल रहा है इसी पे मिट्टी
आपके ज़मीन होकर के ये जो सड़क बनाया जा रहा है मनरेगा के तहत, मतलब आपने सभी पदाधिकारी को कहा, फिर भी ज़बरदस्ती बनाया जा रहा है, तो क्या कहना चाहते हैं यहाँ के पदाधिकारी को आप, सो बताइए।
जी ज़बरदस्ती बना जी। सरकारी जहाँ ज़मीन है वहाँ रोड बनना चाहिए।
फिलहाल रुकते हैं छोटे से ब्रेक के लिए, बने रहिए prime tv के साथ।
क्या आप घर बैठे कुछ खरीदना चाहते हैं? क्या आप खोज रहे हैं विश्वसनीय ई स्टोर? तो देर किस बात की, अभी लॉग इन करें skbmarket.in। skbmarket.in देश का सबसे तेजी से बढ़ता ऑनलाइन शॉपिंग और सर्विस प्लेटफॉर्म है। आपके skbmarket.in से अब तक 3 लाख से ज्यादा संतुष्ट ग्राहक जुड़ चुके हैं। हमारा उद्देश्य न केवल उत्पाद बेचना है, बल्कि आत्मनिर्भर भारत का निर्माण करना है। हम अपनी ई सेवा गतिविधियां यानी ऑनलाइन व्यवसाय को अब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहुंचाने जा रहे हैं। skbmarket.in, shopping सुकून के साथ। राजनीति से लेकर खेल के मैदान तक, हॉलीवुड से लेकर बॉलीवुड तक, अंतर्राष्ट्रीय खबरों से लेकर व्यापार तक, ऐसी खबरें जिन पर है हमारी पैनी नजर। पल पल बदलती देश और दुनिया की 100 बड़ी खबरें देखिए हमारे खास कार्यक्रम प्राइम शतक के साथ।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। रुक करते हैं खबरों की ओर। हाजीपुर में केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय को जान से मारने की साजिश के मामले में राष्ट्रीय बजरंग दल के जिला अध्यक्ष को गिरफ्तार कर लिया गया है। बजरंग दल के अध्यक्ष का वीडियो काफी वायरल हो रहा है। वहीं इस मामले में सदर एसडीपीओ ने बताया कि वीडियो वायरल करने और अनुसूचित बोलने के मामले में बजरंग दल के अध्यक्ष की गिरफ्तारी की गई है।
गिरफ्तारी हुई है सर ये?
कुछ दिन पहले एक वीडियो वायरल हुआ था हमारे माननीय गृह राज्य मंत्री के विरुद्ध में, उसी केस में इनकी गिरफ्तारी।
क्या इन पे आरोप है सर?
वीडियो वायरल करने का, अनाप शनाप बोलने का जो भी वीडियो वायरल उसे आलोक में हुआ।
आप पर जो आरोप लगा है उसे कैसे देखते हैं?
सब आरोप राजनीति से प्रेरित ये आरोप है और बहुत जल्द हम लोग बेल होके आएंगे, लड़ेंगे, कानून का सामना करेंगे।
गिरफ्तारी आपकी हो गई है।
अभी ये तो वही लोग जाने जो लोग करवाए हैं। हम लोग तो राष्ट्रवादी हैं, हिंदुत्व के लिए कार्य करते हैं, हमेशा करते रहेंगे सनातन के लिए।
औरंगाबाद में बाइक सवार युवकों ने एक युवक की जमकर पिटाई कर दी, जिसको इलाज के लिए अस्पताल में ले जाया गया, जहां युवक की रास्ते में ही मौत हो गई। युवक की मौत के बाद आक्रोशित परिजनों एवं स्थानीय लोगों ने चौक पर शव रखकर हत्या के विरोध में प्रदर्शन किया। इस दौरान सांसद, भाजपा जिला अध्यक्ष समेत कई लोगों ने आरोपियों की जल्द गिरफ्तारी की मांग की। वहीं घटना को लेकर 6 लोगों के खिलाफ हत्या का मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। सदर एसडीपीओ ने बताया कि घटना को लेकर आवेदन प्राप्त होने के बाद आरोपियों की गिरफ्तारी की कार्रवाई की जाएगी।
कब किया?
कल शाम 4 बजे।
अच्छा, कल कौन दिन था?
जी,
कल कौन दिन था? दिन कौन सा था?
दिन शुक्रवार है कल।
अच्छा, तो होली तो खत्म हो चुका था शुक्रवार को।
होली का ही कुनूस है।
अच्छा,
होली का कुनूस है। 7 तारीख को घर में घुसा, विरोध करने पर बोला कि केस करने जाएगा तो मर्डर करेंगे, मर्डर कर दिया।
कौन जगह पे?
टेंगरा नहर पे, टेंगरा और नवादा के बीच में रोड में आते समय 4 लड़कों ने रोक करके मारा और लोग छुपे हुए थे।
वो लड़का
से अपराधी मर्डर कर कर खुलेआम घूर रहा है। कल शाम को मर्डर किया है, अभी तक किसी का अरेस्ट नहीं हुआ। थाना पर 4-5 बार गए हैं हम इस गांव के, बसडिया गांव के, लेकिन कोई थाना वाला नहीं सुन रहा है। थाना वाला पैसा लेकर चुपचाप अपने पास बैठा हुआ है सीट पे, बोलता है किसी की अभी नहीं है, बड़ा बाबू नहीं है तो छोटा बाबू नहीं है। बताइए हम लोग के साथ कैसा अन्याय हो रहा है। अगर ऐसा अन्याय होगा तो हम लोग का क्या धरती पर जीना नहीं है।
यानी प्रशासन अगर एक्टिव होती तो ये जान नहीं जाती।
प्रशासन अगर प्रशासन होते, अगर एक्टिव प्रशासन होते तो आज हमारा।
अरे हमरो सुन लेना।
यहाँ के जो मुख्य जिला प्रशासन है वह हम लोग के पास आवे और जो हम लोग के जो मांग है वह उनके सामने हम लोग रखेंगे। अभी कुछ ऐसी विषय हम लोग नहीं बोलने वाले हैं कि हम लोग प्रशासन को कि जो गुंडागर्दी जो मन में आ रहा है प्रशासन को, वह कर रहा है। सरकार का जो नियति है उसके साथ है प्रशासन। जो गरीब है, दलित है, पिछड़ा है, अति पिछड़ा है, उसको राह चलना मुश्किल हो गया है। वही मामला आज जो घटना घटी है उसी से जुड़ा हुआ है। मामला यह है कि यह जो है एक केस किए थे छेड़खानी का, और वहाँ के जादव समाज।
सहरसा में दहेज की मांग को लेकर एक महिला की हत्या कर दी गई। पीड़ित परिजनों का आरोप है कि ससुराल वालों ने मिलकर गले में फंदा लगाकर युवती की हत्या कर दी और आनन फानन में रात में ही शव को दफना दिया गया। वहीं लड़के पक्ष ने बताया कि युवती की करंट लगने से मौत हो गई है। वहीं डीएसपी ने मामले को संज्ञान में लेते हुए जल्द ही मामले का खुलासा करने की बात कही है।
में जिसमें एक पूर्णिया की लड़की की शादी यहाँ सहरसा स्थित सुलिंदाबाद में हुई थी। उनके लड़की के परिजनों ने आरोप लगाया कि उनकी पुत्री की हत्या कर दी गई और बाद में उसे जो है विधिवत तरीके से दफना दिया गया। इस प्रकार का आवेदन प्राप्त हुआ है। आवेदन को संज्ञान में लिया गया है। संज्ञान में लेकर के आगे की जो विधिवत कार्रवाई होती है, जैसे अगर ये मामला इस प्रकार का है तो इसके लिए मजिस्ट्रेट की प्रतिनियुक्ति करते हुए आगे की विधिवत कार्रवाई करने की प्रक्रिया की गई है और जल्दी ही इस मामले को हम लोग डिटेक्शन कर लेंगे।
सहरसा में लोहिया स्वच्छ अभियान के तहत उपकरणों का वितरण कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जहां मधेपुरा सांसद ने फीता काटकर कार्यक्रम का शुभारंभ किया है। इस दौरान सरबेला पंचायत के मुखिया प्रतिनिधि एवं बनमा इटहरी प्रखंड के कई अधिकारी मौजूद थे। वहीं मधेपुरा सांसद ने कहा कि लोहिया स्वच्छ अभियान सरकार की महत्वाकांक्षी योजना है। इसके उद्देश्य शहरों की तरह ग्राम पंचायतों को भी स्वच्छ बनाना है।
आदमी को अलग अलग मत करिए, अमीर हो गरीब हो सभी को इससे लाभ होगा। घर की जो गंदगी होगी, चाहे अमीर हो चाहे गरीब, सभी लोग निकालेंगे। जो सरकार सुविधा दे रही है, जो बॉक्स दे रहा है वो गीला कचरा के लिए, सूखा कचरा के लिए, तो उसमें सभी लोग देंगे और उठा के उसको ले जाएगा और सही जगह पर उसको रखा जाएगा तो घर में ना गंदगी रहेगी, नहीं बाहर में गंदगी रहेगी, बिल्कुल स्वच्छ रहेगा।
भागलपुर के कहलगांव थाना के पास एक टेंट हाउस के मालिक और पूर्व वार्ड पार्षद ने दो युवकों पर अपने टेंट हाउस में आग लगाने का आरोप लगाते हुए लिखित आवेदन दिया है। वहीं टेंट हाउस के मालिक ने बताया कि आरोपियों ने कुछ दिनों पहले उन्हें बर्बाद करने और जान से मारने की धमकी दी थी, जिसके कारण आरोपियों ने टेंट हाउस में आग लगा दिया। फिलहाल पुलिस मामले की जांच में जुट गई है।
हम नॉर्मल ज़िंदगी अपना जीते हैं और धंधा पानी करते हैं।
इसका लिखित शिकायत
इसका लिखित शिकायत मैं थाना में दिया हूँ। इसका ये प्रतिवेदन में फोटो स्टेट मेरे पास है एक, जो कि मैं श्रीकांत भारती से मैं बात करके मैं दे चुका हूँ।
किनका किनका नाम दिए हैं आप?
नाम किसी का हमने दिया, हम आगे लगाते किसी का देखे नहीं हम, लेकिन जो हमारे साथ धमकी दिया है मैंने उसका नाम उसमें अंकित कर दिया हूँ।
हाँ, और उन्हीं के नाम पे आपने दिया है।
जी, अंकित कर दिया है।
मतलब वो क्या पहले भी आपराधिक इतिहास,
पहले आपराधिक इसके पहले जो है SC ST case में संजय यादव जो है वो 10 रोज के लिए जेल भी गया था। उसके बावजूद इसका पुराना रिकॉर्ड भी इसका लोग का खराब है
तो इसी कारण धमकाने का कोशिश किया जाए।
जी। तो हम रात में यहाँ रात्रि विश्राम करते हैं, हो सकता है हमारा अकेला सोते हैं, नाइट गार्ड मेरा बुढ़ऊ है, तो हो सकता है मेरे साथ भी कोई दुर्घटना हो सकती है।
हाँ।
बिहार की खबरों में इतना ही। आगे आपसे फिर होगी मुलाकात, तब तक ले देखते रहिए prime tv. नमस्कार।
आप देख रहे हैं prime tv, सच साहस सरोकार।
क्या आप घर बैठे कुछ खरीदना चाहते हैं? क्या आप खोज रहे हैं विश्वसनीय ई स्टोर? तो देर किस बात की, अभी लॉग इन करें skbmarket.in। skbmarket.in देश का सबसे तेजी से बढ़ता ऑनलाइन शॉपिंग और सर्विस प्लेटफॉर्म है। आपके skbmarket.in से अब तक 3 लाख से ज्यादा संतुष्ट ग्राहक जुड़ चुके हैं। हमारा उद्देश्य न केवल उत्पाद बेचना है, बल्कि आत्मनिर्भर भारत का निर्माण करना है। हम अपनी ई सेवा गतिविधियां यानी ऑनलाइन व्यवसाय को अब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहुंचाने जा रहे हैं। skbmarket.in, shopping सुकून के साथ।